प्रसकॉंफरेंस ओने वाली है जो मुख्मंत्री का घर है जम्मू में वहाँ पर ये प्रसकॉंफरेंस होगी उसमें डिप्टी सीम की भी मौजूदगी होगी उसमें मिनिमम कॉमन प्रोग्राम सरकार चलाने के लिए जो नियूंत्म एजिंडा है उसको सामने लेकर आए जाएगा इन सब के बीच कई सवाल जो इसको हमको लगता है जिसमें चर्चा लगतार करने की जुर्रत है उन सवालों को हम लगतार टोलने की कोशिश करने हैं अब पहला सवाल ये है कि मुफ्ती साहब और दूसरी तरफ निर्मल सिंग जो की डिप्टिसी हमाएं ये मेसेज आया था दिल्ली में जब मुफ्ती साहब आये थे जिस बात का जिक्र बीजेपी नहीं कर रही है सरकार नहीं कर रही है मोधी सरकार की तरफ से कामोशी बरती कि उसका जिक्र बार निकल कर मुफ्ती साहब ने कह दिया था पाकिस्तान से बाचीत होनी चाहिए हुरियत को इग्नोर नहीं किया जाना चाहिए क्या ये दोनों एक गटवंधन एक दूसरे के लिए ढाल का काम भी करेगा को कि कश्मीरी पंडितों का सवाल आएगा तो सका जाएगा ये एक इस रूप में है कि स्ट्रेटिकली ये एक बेहतरीन मौका दोनों के लिए है बहुत बढ़िया सवाल है और दरसल कश्मीर की सियासत का भी ये सबसे बड़ा सवाल है मुझे लगता है कि मुफ्ती मुफ्ती मुफ्त साइद को जो लोग जानते हैं वो मा हाटी के सेप्रेटिस्ट हैं उनमें जो डॉमिनेंट रोल अदा करने वाले लोग हैं उनके उनसे समवाद की च्छमता उमर अब्दुल्ला फारुक अब्दुल्ला या किसी और नेता से ज्यादा मुफ्ती साहब के पास है ठीक इसी तरह से जो हालात को बिगाड़ने वाले लोग हो सकते हैं यानि मैं राइट विंगर्स की बात करता हूं उनको अगर मोधी सरकार केंद्र की वो अपने नेताओं पर स्थानी नेताओं पर दबाओ डाल कर कहती है कि आप इंतजार करो एक अच्छा काम हो रहा है मुफ्ती साहब के नेत्रत्वे हमें भरोसा है तो ये एक बहुत ही अधवत घड़ी है जमुकश्मीर में जब एक तरफ जो कटरपंथी ताक्ते हैं अलगावादी ताक्ते हैं उनको नेट्रिलाइज करने की पोटेंशल रखने वाला नेता है दूसरी तरफ हिंदू कटरपंथी ताक्ते हैं उनको अगर कोशिश करें मोधी और कि जमो कश्मीर में जो नेता उनके हैं वो ठीक से बिहेव करें वो होस्टाइल एग्रेसिव पोश्चर न दिखाएं तो बढ़िया हो सकता है देखिए एक बात बताओ मैं 2002 की बात मुझे एक याद आ रही है उस वक्त सेयद लिशाह गिलानी जब मुख्यमंतरी बन रहे थे म मुफ्ति मुहमत सई जयद कॉंग्रिस के साथ वो राची जेल में बंद थे और बिमार भी थे मुफ्ति मुहमत सई ने सबसे बड़ा काम किया मुख्यमंतरी बनने के बाध कि चौपर हेलिकॉप्टर भेज करके बकायदे उनको टाटा इंश्चूट में भरती करवाया आज की तारीख में जब हम 2015 में शपत ग्रहन समारों देख रहे हैं कश्मीर घाटी में कोई और स्थिती होती दूसरा कोई मुख्यमंद्री होता तो आज स्ट्राइक होती कश्मीर में बात बात में स्ट्राइक होती है आज कोई स्ट्राइक कश्मीर वैली में घोशित नहीं है दुकाने खुली हैं संडे के बहुत बहुत लोग सड़कों पे आ जा रहा है आप बता लगा लीजी अपने करिस्पानिंट से तो कुल मिलाकर माहौल में कोई ऐसी नकारात मकता नहीं और ये भारत के लिए बहुत अच्छी है भारत की अवाम कश्मीर की अवाम और सबके लिए अच्छी है बशरते की नरिंद्र मोदी जी जो जिनके सामने बड़ा संकट है कि कैसे दक्षनपंथी ताक्तों को अपनी पाइटी में जो काफी एग्रिसिव भी हो सकती है समय समय पर उनको कैसे कंट्रूल करें कश्मीर के ल करता है मुस्लिम होकर पहली बार देश ने देखा था वो इस देश की जटिलता को समझते हैं और कॉम्प्लेक्स जो को जमु कश्मीर की उसको भी समझते हैं क्या मुफ्ती साहब मोदी सरकार के लिए एक बेस्ट वाहन हो सकते हैं मौजूदा वक्त में जो मुश्किलात है क बीपी सिंग के साथ बने थे तो ऐसा सुल्जा हुआ नेता कश्मीर समस्या के लिए हम क्रमा के कहेंगे कि करंड सिंग को बड़ा माना जाता रहा लेकि करंड सिंग उन समस्याओं को समाधान नहीं कर पाए गुलाब नभी आजात कर पाए कॉंगरेस के निताओं की तरह देख करके राश्टी धारा से जोड़ करके और वो एक बहुत बड़ी चुनोती भी है और देखे महभूबा में राश्टी एकता परिश्डित के कुछ साल पहले बैठ उनके साथ बैठ रहे हैं तो देखा है कि तब महभूबा भी इतना उत्ते जग भाशन देती थी जो लगता था की शंका है मैं इसलिके फिर से कहूंगा वो भी एक आर्थिक बुद्धा ही होगा यदि जम्मू कश्मीर की सरकार जो पैसा आए उसको ठीक से अभी चाहे बाड का मैसा भी पैसा उतना नहीं पहुंचाया चुनाओं के कारण लेकिन अब वो पैसा सही धंक से खर्च कर सकता हैं कि उधर का जो करप्शन है उस सब के बीच में अखिलेश जी अब हमारे से जो कि सम्मीत पात्रा भी अब बीजेपी के निता भी जूर चुके हैं अखिलेश जी एक सवाल हर जहन में होगा कि जो सामाजिक सदभाओ का जिक्र लगातार हो रहा है और जम्मू कश्मीर एक बड़ा इम्तिहान है इस मामले में क्योंकि वाकई एक ऐसा गटबंदन है जिसके जरीए समाजिक सदभाओ खुद बखुद निकल कर आगिया कि इस गुल्दस्ते में सब कुछ सामने है ये कहीं एक सयम भी दिलाएगा केंदर को और ये सयम भी दिलाएगा देश में उन कट प्रवादी ताक्तों को जो इस सीच को बिगाड़ने में लगते हैं और प्राइम मिनिस्टर इसके खिलाब पार्लमेंट में बोल भी रहे हैं क्या जम्मू कश्मीर एक ऐसा गटबंधन है जो एक नई सीख आने वाले वक्त में राइट विंक्स को देने वाला है तो यह समय बताएगा कि यह एक सामाजिक समीकर्ण को जन्म देता है या सिर्फ एक यह अपर्चूनिजम की पॉलिटिक्स को दरसाता है क्योंकि इसके बाद क्या जिस सामाजिक समीकर्ण की आप अपिक्षा करते हैं वह RSS, BJP, मोदी जी या और उनके अनुवाई संगठन इस गठबंधन के बाद अपने आपने परिवर्तन लाएंगे आप यह जानना चाहते हैं तो यह समय बताएगा दूसरी बात जो समय बताएगा इस सरकार के गठन होने का वो यह है कि अभी जनादेश था दल मिलके जाओ सरकार बनाओ जनादेश की अनुरूप रानितिक दलों ने हुआ सरकार का चैन कर लिया अब यह जनादेश जनता को स्विकारना है यह रानितिक दल जनादेश के अनुरूप जनता का काम करते हैं कि अपने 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 एलेक्टोरेट को सम्मोधित करते हुए अपना रानितिक हित सादते हैं यह भी समय बताएगा हम तो सुब कामना देते हैं कि कस्मीर वैली के लिए देश के लिए इतना हो सके दोनों हिमानदारी से काम करें आप इच्छा करते हैं लेकिन संका तब पैदा होती है कि जब पिछले दिनों से बहुत से बातों पे उसे जुम्ला सावित होके निकल जा रहा है बीसे सुनेता का संकट खड़ा होता जा रहा है धीरे धीरे माननी मोदीजियों पर बीजेपी आरेसेस के उपर हम अपिक्छा करते हैं कि यहां वो संकट मेर है जना देश के अनूर्प सरकार चले और कस्मीर की भलाई के लिए काम हो यह एक ऐसा मौका आया है बीजेपी के पास या कहें खुद केंदर की सरकार के सामने जहां पर जम्मू कश्मीर एक जम्मू कश्मीर के लिए भी इमतिहान है और शायद एक ऐसी फॉलिटिकल पार्टी के लिए भी इमतिहान है जहां पर अगर जम्मू कश्मीर सफाल हो गया कुछ issues को बोलेगा इसका जिक्र हमें नहीं करना है क्योंकि आप इसमें टकराव है लेकिन ये एक almost एक ऐसा इंतिहान है जम्मू कश्मीर की मौजूदा सरकार जिसमें जम्मू से ज़्यादा दिल्ली स्टेक पर लगया हुआ है सम्भी जी देखे पूर्णिय जी इसमें दो चीज़े हैं पहला विशय है कि ये दे वस नो दो ऑप्शन जिसको आप अभी कांग्रेस के प्रवक्ता ऑपर्चुनिजम कह रहे थे मैं उनसे बड़े भद्रता के साथ तो विनम्रता के साथ क्योंकि आज सरकार हमारी बन रही है तो यहां विनम्र होना चाहिए मैं किसी प्रकार से रेटॉरिक होना नहीं चाहूंगा वास देर अन आप्शन दो पाटियां एक को 25 सीट एक को 28 सीट एक वैली से और एक जम्मू से कोई और राजनेतिक विकल्प नहीं ऐसे में परिपक्वता दिखाते हुए दोनों पाटि को एक मंच पे आना और जम्मू कश्मीर जो इतने अर्से से सफर कर रहा था नॉन गवर्नेंस, नॉन पर्फॉर्मेंस के कारण उसको जो अभी फलड हुए हैं उसमें विस्थापित लोग हुए हैं उन सब के दुखों को देखते हुए तुरंत आक्शन में आ जाना चाहिए था वो दोनों पाटियों ने किया कोई और अप्शन नहीं था दूसरा महत्तोपून विश है आप जो कह रहे हैं कि क्या धर्म के पटल पर और पूरे हिंदुस्तान में एक सोशिल चेंज देखा जाएगा तो मुझे लगता है कभी भी भारतिय जन्ता पार्टी के इंटेंशन पे सवाल या निशान नहीं था भारतिय जन्ता पार्टी का इंटेंशन हमेशा ही क्लियर था चाहे जम्हू कश्मीर में आज हमने सरकार बनाई हो या पिछले दिनों में भी प्रदान मंतिय नरेंद्र मोधी जी ने बड़े सपष्ट शब्दों में हमारे मनसा को रखा था कि सभी का साथ और सब का विकास हो हाँ ओपोजीशन का काम है ओपोज करना उनको हर चीज में वही सब दिखता था ये अलग विशय है मगर आज एक एतिहासिक दिन इसलिए भी है क्योंकि आपको ध्यान होगा कल जब प्रेस कॉन्फरेंस किया था मुफ्ती साहब ने उन्होंने कहा था वैसे तो अगर एरपोर्ट से एरपोर्ट जाएं तो 20 मिनिट का रस्ता है वैली और जमू के बीच मगर फासले बहुत बड़े हैं इसके पहली बार एतिहासिक रूप से मैंडेट को भी देखते हुए फासले को पाटने का काम जिस प्रकार से ये दोनों पाटियां कर रही है मुझे लगता है हमें सुबकामनाएं भी देना चाहिए और एक इतिहास बन रहा है इस नजरिये से भी पूरे विशय को देखना चाहिए यकीनान हम इस पे आते हैं और आपने अच्छा कि अब 20 मिनिट का जिक्र कर दिया उसके मुफ्ती साब ने कहा था कि लेकिन सलक के रास्ते आईये तो 6-8 गंटे लग जाते है यानि एक दूरियां भी है और निकटता भी है निशित रूप से आप देखिए ओबामा के विजिट के बाद भी और कश्मीर हमेशा हम वेसे कहीं नहीं चाहते हैं कि हम तीसे किसे सलाल है लेकिन कश्मीर पाकिस्तान से जुड़ा हुआ एक ऐसा विवादा मुद्धा है आतंकबाद की दर्श्री से भी इसलिए चीन या अमरीका के साथ भी जब बात होती है तो कश्मीर एक मुद्धा रहता है कि वहाँ आतंकबाद रोका जाए पाकिस्तान को रोका जाए ऐसी दर्श्री से ये जो नई सरकार बन रही है केंद्र में जो कहें कुछ मामलों में अमरीका को भी सूट करने वाली है कि ऐसी सरकार जो कहीं उनके साथी हो सकती है और चीन जो पाकिस्तान को भी अब उसके आतंकबाद को समझने लगा है वो चा हो जाया करती थी? नहीं देखिए हम आशा तो यही करेंगे कि केंदर भी संजिदा रहे गा क्योंकि कश्मीर के मतलिक भारत पाकिस्तान रिष्टों का होना भी बहुत जरूरी है लेकिन इसके अलावा कश्मीर के अलावा भी बहुत मुद्दे हैं भारत पाकिस्तान के रिष्टों में लेकिन मुफ्ती साब के वहां पर चीफ मिनिस्टर होने से एक जरूर बहुत धिक मानसिक राजनितिक दबाव रहेगा केंदर पर कि ज़्यादा संजीदा होकर के भारत पाकिस्तान रिष्टों पर सोचा और समझा जाए और अगर पुनरविचार इस तरह का आता है केंदर के मानस पर तो ये बहुत अच्छी बात है कश्मीर के लिए भी पूरे देश की अख्रेश जी क्या ये मैसेज एक इतिहासिक मोल पर खड़ा है आपको ऐसा लगता है निश्ची तरुप से कम से कम अब पाकिस्तान से इस बात पर वारता नहीं तूटेगी कि पाकिस्तान के लोग पाकिस्तान के हुक्मरान सेप्रेटिस्टों से बात कर लिए क्योंकि मंत्री परिसद में जब खुद उन्हें सामिल कर लिया है मानी मोदी जी तो इतनी इतनी बातों पे पाकिस्तान और वारत के वारतालाप नहीं तूटेंगे जब वारतालाप नहीं तूटेंगे तो वो देश के हित्मे ही होगा जी समित पातराजी आखरी कॉमेंट चाहेंगे क्या बीजेपी की समुची राजनिती का कश्मीर में सत्ता में आना शामिल होना एक बहुत बड़ा विस्तार है मैं तो मालूँगा एतिहासिक विस्तार है और आज वे मौका भी लोगा उन तमाम लोगों को शामा प्रशाद मुखर जी जो हमारे प्रनेता हैं उन से लेकर टप्लू जी जिनके बलिदानों के कारण आज भारती जंता पाटी पूरे हिंदुस्तान में प्रसार और प्रचा करने लगे हैं ये परिवर्तन करने की शमता होती है आप वो नहीं कर पाए थे हमने किया है और जहां तेहासिक मौल पे संबिद जी डिसकेशन को खतम करते हैं हमका लगता है जिसमें जम्मू कश्मीर को लेकर समुची दुनिया की नजर है और शायद एक ऐसे मुहाने पर ज दुस्तान शब्द होगा एक छोटा सा ब्रेक